Morning all of you. 26 April 2020 के इंपॉर्टेंट current affairs हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। कोरोना वायरस के लेटेस्ट अपडेट दुनिया भर में है, अट्ठाईस लाख इक्यानवे हजार से भी डेटा क्रॉस हो चुका है और मरने वालों की संख्या दो लाख को भी क्रॉस कर चुकी है और ठीक जबकि हुए हैं सवा आठ लाख के आसपास लोग ठीक भी हो चुके हैं। अमेरिका के अंदर सबसे ज्यादा केस है, अभी तक नंबर वन पे ही बना हुआ है। नौ लाख पैंतालीस हजार दो सौ उनचास केस अमेरिका में है और मरने वालों की संख्या तिरपन हजार दो सौ तिरतालीस है। स्पेन के पास लगभग सवा दो लाख केस जो है वो आ चुके हैं। इटली के पास में ऑलमोस्ट एक लाख पचानवे हजार तीन सौ इक्यावन केस हो चुके हैं, जो कि टॉप थ्री कंट्रीज में है। ये चाइना नौवें स्थान पे है, जहां से ये वायरस शुरू हुआ था। और हमारे प्यारे भारत की स्थिति ये है कि अलार्मिंग रेट से केस जो है वो बढ़ रहे हैं। छब्बीस हजार दो सौ तिरासी केस हो चुके हैं और मरने वालों की संख्या आठ सौ पच्चीस। महाराष्ट्र के अंदर सबसे ज्यादा केस आए हैं एक दिन के अंदर आठ सौ ग्यारह तकरीबन। दो नंबर पे गुजरात है, तीन नंबर पे दिल्ली राज्य है या केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली। हाल ही में किसने बैंकों को खाता धारकों को इलेक्ट्रॉनिक कार्ड की सुविधा को देने के लिए मंजूरी दे दी है? तो बैंकों को ओवरड्राफ्टिंग के लिए इलेक्ट्रॉनिक कार्ड की सुविधा देने की घोषणा की है आरबीआई ने, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अब ये इलेक्ट्रॉनिक कार्ड जिसके अंदर ये जैसे सिम कार्ड की तरह ऐसे चिपसेट लगा होता है, ये ओवरड्राफ्ट क्या होता है? ओवरड्राफ्ट एक टाइप की एक खास सुविधा होती है जो बैंकों की ओर से अपने ग्राहकों को दी जाती है। अगर आपके बैंक अकाउंट में बैलेंस नहीं है तब भी इस सुविधा के तहत आप पैसे निकाल सकते हैं। हालांकि बैंक इस पैसे पर ब्याज भी लेता है। आपको यह बता दें कि प्रत्येक ग्राहक के लिए एक ओवरड्राफ्ट लिमिट भी तय की जाती है। आरबीआई की बात की जाए तो आरबीआई का फुल फॉर्म होता है reserve bank of India. RBI का हेडक्वार्टर है मुंबई में। आरबीआई की स्थापना हुई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को हुई थी और आरबीआई के पच्चीसवें गवर्नर का नाम है शक्तिकांत दास। अगला जो हमारा क्वेश्चन है कि हाल ही में टेस्टिंग किट बनाने वाला देश का पहला शैक्षणिक संस्थान कौन सा है? तो हमारे भारत में सबसे पहला शैक्षणिक संस्थान है, इंस्टीट्यूट है आईआईटी दिल्ली। आईआईटी दिल्ली जो है और टेस्टिंग किट, कोरोना की टेस्टिंग किट बनाने वाला भारत का पहला इंस्टीट्यूट है। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। पच्चीस अप्रैल को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो पच्चीस अप्रैल को हर साल मनाया जाता है विश्व मलेरिया दिवस। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। कल जब वीडियो को स्टार्ट किया था तो मैंने तभी आपको इस क्वेश्चन के बारे में बता दिया था। इस बार का दो हज़ार बीस का थीम है इसका zero malaria starts with me. दोबारा बताता हूं, zero malaria starts with me इस बार पच्चीस अप्रैल को इसका थीम है।
25 अप्रैल 2020 मलेरिया का थीम है। मलेरिया फैलता किससे है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। मलेरिया वैसे एक प्रोटोजोअल डिजीज है, किस मच्छर से फैलता है आप मुझे वो बताइएगा। और मलेरिया जो है प्रोटोजोअल डिजीज है एक, और ये प्लाज्मोडियम के थ्रू जो है आगे एक्सपेंड होता रहता है। उन्नीस सौ बावन से पहले मलेरिया जो है वो एक महामारी ही थी, या मलेरिया जिसको हो गया यूं समझ लीजिएगा, जैसे आज एड्स का कोई खास इलाज है नहीं, वैसे ही मलेरिया का कोई इलाज नहीं था, तो लोग मरते ही मर ही जाते थे। तो वैसे ही उन्नीस सौ बावन के बाद में जो है सिनकोना पेड़ से, उसके छाल से एक क्विनेन की दवाई प्राप्त हुई और उस क्विनेन से आज जो है वो ठीक भी हो रहे हैं मलेरिया के मरीज। Vodafone Idea has partnered with which payment app to launch Recharge Saathi program? Vodafone Idea ने कौन से पेमेंट एप्लीकेशन से जो है वो सहयोग किया है रिचार्ज साथी प्रोग्राम के तहत? तो ये सहयोग किया है पेटीएम के साथ में। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। ये प्रोग्राम जो है अंडर दिस प्रोग्राम क्या होने वाला है, any Paytm customer can sell Vodafone and Idea recharge on Paytm app. कोई भी पेटीएम का कस्टमर जो है वो वोडाफोन और आइडिया के रिचार्ज बेच सकता है पेटीएम एप्लीकेशन पे रजिस्टर करके, ठीक है। और कुछ अपने आ, मतलब हम कुछ पैसा भी कमा सकते हैं, जैसे पेटीएम कैशबैक वगैरह देते हैं ना, वो सब कुछ भी सुविधाएं उपलब्ध होगी। अब बात पेटीएम की हो रही है तो पेटीएम की स्थापना की थी विजय शंकर शर्मा ने। इसकी स्थापना अगस्त 2010 में हुई थी और विजय शंकर शर्मा ही इसके वर्तमान में, विजय शेखर शर्मा जो है वर्तमान में ही इसके सीईओ भी हैं। सीईओ यानी कि chief executive officer, headquarter Noida के अंदर जो है, जो कि यूपी में है। और इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन भी आप याद कर लीजिएगा 197 कम्युनिकेशन। आगे बढ़ते हैं हम लोग, the mobile app e Karyalaya has been launched by which organisation for movement of files and document without physical touch. अभी हाल ही में ई कार्यालय नामक एप्लीकेशन जो है वो कौन से संस्था ने, कौन से जो है ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च की है, किस लिए लॉन्च की है, ताकि कोई भी फिजिकल टच के बिना ही फाइलों का आदान प्रदान किया जा सके। तो ये की है सीआईएसएफ ने। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। इस मोबाइल एप्लीकेशन का मेन लक्ष्य यही है कि जितनी भी आपकी फाइलें होंगी वो ऑनलाइन ही ट्रांसफर कर दी जाए, ठीक है। जैसे आप व्हाट्सएप पे फोटो वगैरह भेजते हैं वैसे ही फिजिकल टच ना हो, क्योंकि कोरोना वायरस महामारी जो है वो टच करने से फैलती है। सीआईएसएफ की बात अगर की जाए तो इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। ये मिनिस्ट्री होम मिनिस्ट्री के अंदर अंडर आता है। इसका मोटो है प्रोटेक्शन एंड सिक्योरिटी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
Pradesh CM Y S Jagan Mohan Reddy has relaunched the YSR zero interest loan scheme for women self help groups. How much amount has been released for this scheme? देखिए, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी ने एक जीरो इंटरेस्ट लोन की स्कीम को दोबारा जो है वो लॉन्च किया है। ये स्कीम जो है ये महिलाओं को जो है महिलाओं को लोन देने से संबंधित है, उनको लाभ पहुंचाने से संबंधित है। इस स्कीम के तहत कितनी राशि को जो है वो अभी लॉन्च किया गया है या इसके लिए जो है वो आवंटित किए गए हैं। तो इस स्कीम के लिए जो है जीरो इंटरेस्ट लोन स्कीम के तहत जो है 1400 करोड़ जो है वो आवंटित किए हैं आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी ने। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। आंध्र प्रदेश की बात की जाए तो मैप में देखिएगा, ये है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती है। यहाँ का लिटरेसी रेट है 67.41%। गवर्नर यहाँ के हैं विश्वभूषण हरिचंद्रन और जनसंख्या 4.97 करोड़ है। आंध्र प्रदेश को एशिया की अंडों की टोकरी कहा जाता है और हैदराबाद जो है इसकी राजधानी वर्तमान में है, लेकिन आने वाले समय में इसकी राजधानी अमरावती बन जाएगी। हैदराबाद को भारत की अंडों की टोकरी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि which state in India has become the first to introduce software based in house facility of virtual courts for hearing court proceeding in high court and district courts. Bharat का ऐसा पहला राज्य कौन सा बना है जो वर्चुअल कोर्ट जो है आ, उसको अप्लाई करने वाला है? ऐसा राज्य बना है उत्तर प्रदेश। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। वर्चुअल कोर्ट का मतलब ये है कि अब फिजिकल आपको वर्चुअल कोर्ट का मतलब सिंपल सा आपको इस फोटो से ही क्लियर हो पा रहा होगा, ठीक है। जिस तरीके से टीवी के अंदर बैठे हैं और दूर बैठे हैं किसी टेलीकम्युनिकेशन के माध्यम से ही है हियरिंग वगैरह की जा सकते हैं, केसों की सुनवाई वगैरह की जा सकती है। ऐसा काम किया है अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद हाई कोर्ट ने। Uh, through which multiple court proceeding a high court and district court across the state can be conducted virtually within the court. एक को एक कोर्ट के अंदर ही जो है वो मल्टीपल चीजों को, मल्टीपल कोर्ट्स को, मल्टीपल हियरिंग को किया जा सकता है। ऐसा उत्तर प्रदेश ने किया तो उत्तर प्रदेश को मैप में देखिएगा। उत्तर प्रदेश की जो राजधानी है वो है लखनऊ। लखनऊ पड़ता है गोमती नदी के किनारे। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ है। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल है। उत्तर प्रदेश में गंगा नदी सबसे ज्यादा बहती है और उत्तर प्रदेश में गेहूं भी भारत में सबसे ज्यादा होती है। अगला हमारा क्वेश्चन है, Lockdown Learners series in India has been launched by which organisation for online dialogues between students and educators on COVID-19 and its impact on sustainable development goal, peace and rule of law. क्या क्वेश्चन कह रहा है हमें ये कि लॉकडाउन लर्नर्स सीरीज जो है अभी हाल ही में भारत में लॉन्च की गई है।
कौन सी संस्था ने ये लॉन्च की है? इस लॉकडाउन लर्नर सीरीज को लॉन्च किया है United Nation Office on Drugs and Crime संस्था ने। सी ऑप्शन सही है। इस जो है लॉकडाउन लर्नर सीरीज से क्या होगा कि घर बैठे जो है वो बच्चे ऑनलाइन जो है वो स्टडी कर सके, अपने जितने भी क्वेश्चंस है वो एडुकेटर से यानी कि जो पढ़ाने वाले टीचर्स हैं उनसे पूछ सके, टीचर उनको बता सके, आपस में कम्युनिकेशन कर सके। ये इसी वजह से लॉकडाउन लर्नर जो है ये स्कीम लॉन्च की है यूएनओडीसी ने। यूएनओडीसी का जो हेडक्वार्टर है वो वियना ऑस्ट्रिया के अंदर है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन, सतानवे के अंदर हुई थी, 1997 के अंदर इसकी स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है कि name the Twitter campaign launched by the Ministry of Human Resource Development on the occasion of World Book Day to urge people to read at least one book and share the same on. Ramesh Pokhriyal minister हैं, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट एचआरडी मिनिस्टर हैं। उन्होंने हाल ही में वर्ल्ड बुक डे जो कि अभी 23 अप्रैल को मनाया गया था, वर्ल्ड बुक डे पे एक ट्विटर कंपेनियन की जो है कंपेन यानी कि एक ट्विटर अभियान की शुरुआत की है। उसका नाम है माई बुक माय फ्रेंड अभियान। इसके तहत क्या होगा कि घर बैठे हमें अभी लॉकडाउन का टाइम पीरियड चल रहा है तो एक कोई बुक्स को पढ़ें और उसको जो बुक आपने पढ़ी है उसको सोशल मीडिया पे शेयर भी किया जाए। ठीक है, एक अभियान है अभी कितने लोग किताबें पढ़ रहे हैं, कौन कौन सी पढ़ रहे हैं और उसको शेयर भी किया जाए, उसके बारे में थोड़ा बताएं। ये अभियान शुरू किया है अभी हाल ही में आ, हमारे रमेश पोखरियाल एचआरडी मिनिस्टर ने। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। आशा करता हूं आपको चीजें समझ आई होंगी। कल फिर हाजिर होऊंगा लेटेस्ट अपडेट के साथ में। तब तक के लिए आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना। धन्यवाद।